दंतेवाड़ा की सीमा में जो अबूझमाड़ क्षेत्र है उसमें हमारे सुरक्षा बलों और माओवादियों में मुठभेड़ हुआ है और जिसमें सर्चिंग में अभी तक 28 बॉडी मिलने की जानकारी है और कई हथियार उसमें मिले हैं, AK-47 वगैरह मिले हैं। और मैं समझता हूं कि अब तक का ये बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ है और इस सफलता के लिए मैं अपने जवानों को बहुत बहुत बधाई देता हूं।
नक्सलियों के खिलाफ बड़े ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है, ये बड़ी जानकारी आ रही है गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से। दिल्ली में अहम बैठक बुलाई गई है। 7 अक्टूबर को दिल्ली में ये उच्च स्तरीय बैठक होगी, जिसमें गृह सचिव, आईबी चीफ और अर्धसैनिक बलों के डीजी, एनआईए डीजी समेत गृह मंत्रालय के दूसरे अधिकारी शामिल होंगे। इस वक्त की बड़ी खबर, नक्सलियों के खिलाफ अब बड़ा ऑपरेशन होगा। अमोद राय इस वक्त हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं। अमोद, जाहिर तौर पर छत्तीसगढ़ में जिस तरह से 28 नक्सलियों को ढेर किया गया है, उसके बाद ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इस तरह की बैठक गृह मंत्रालय में होने को लेकर तैयारियां होंगी। फिलहाल और क्या डिटेल्स आ रही हैं? कहा जा रहा है कि कई बड़े अधिकारी इस बैठक का हिस्सा बनेंगे।
बिल्कुल प्रीति, देखिए गृह मंत्री अमित शाह ने दिल्ली में ये अहम बैठक बुलाई है। 7 अक्टूबर यानी अगले सोमवार को ये बैठक होगी और इसमें जम्मू कश्मीर के तर्ज पर जो आतंकवादियों का फंडिंग रोका गया था, उसी तर्ज पर नक्सलियों की फंडिंग को रोकने के लिए एक बड़ा एक्शन प्लान भी तैयार हो रहा है और उसको मुकम्मल तौर पर उस दिन अधिकारियों के साथ और जो प्रतिनिधि राज्य इसमें शामिल होंगे, यानी जो नक्सल अफेक्टेड राज्य हैं उनके सीएम भी इसमें शामिल होंगे और उन सबसे ये बात चर्चा की जाएगी और उनको ये रास्ता भी बताया जाएगा कि कैसे नक्सलियों पर पूरी तरह से नकेल कसना है। जैसा कि हम सबको मालूम है कि गृह मंत्री अमित शाह ने मार्च 2026 तक देश से पूरी तरह से नक्सलवाद के खात्मे का संकल्प लिया था, उसी ओर बढ़ते हुए इन कदमों के देखना चाहिए। और आज का जो ऑपरेशन छत्तीसगढ़ में हो रहा है जिसमें 28 नक्सली ढेर हुए हैं, ये उसी रणनीति का हिस्सा है। और मैं आपको बताऊं जानकारी के लिए कि अभी अभी भी इस वक्त भी छत्तीसगढ़ में सीएम लगातार मॉनिटर कर रहे हैं इस घटना को और उनके आवास पर अधिकारियों के, पुलिस के आला अधिकारियों के और सीआरपीएफ के अधिकारियों के साथ उनकी लगातार संपर्क और बैठक चल रही है।
जी शुक्रिया अमोद इस जानकारी के लिए आपका।